कर्नलगंज थाना क्षेत्र में सरिया व्यापारी से हुई लूट के घटना का पुलिस ने किया खुलासा। चार अभियुक्तों को मुठभेड़ के दौरान किया गया गिरफ्तार। मुठभेड़ में घायल एक अभियुक्त को इलाज के लिए अस्पताल में कराया गया भर्ती। रविवार की देर रात पुलिस और बदमाशों के बीच हुई मुठभेड़ में एक को गोली लगी और उसके तीन साथी भी गिरफ्तार हुए हैं, जो कटरा और सोरांव में हुई लूट में शामिल थे।
आप सभी अवगत हैं, सत्रह अगस्त को शाम में थाना कर्नलगंज क्षेत्र में बड़ी ही दुस्साहसिक घटना को अपराधियों ने अंजाम दिया था, जिसमें दो शॉप्स जो आजू बाजू थी उनके यहाँ असलहे की नोक पे इन्होंने लूट की घटना कारित की थी। एक बाइक पे तीन सवार होके वहाँ पे आए थे और उन्होंने लूटपाट की घटना की थी। तत्काल इसमें सभी उच्चाधिकारी मौके पे पहुंचे और इस घटना के अनावरण के लिए टीमें गठित कर दी गई थी। लगातार इन टीमों ने काम किया। S P city, S P Gangapar के नेतृत्व में C O city four, C O Soraon, इनकी टीमें और क्राइम ब्रांच की जो टीमें हैं, इन्होंने सराहनीय कार्य करते हुए इस घटना का अनावरण किया और इस दुस्साहसिक गैंग का भंडाफोड़ किया। चार अभियुक्त इसमें आज मुठभेड़ में गिरफ्तार हुए हैं, जिसमें एक अभियुक्त शहंशाह, जिसको मुठभेड़ में गोली लगी, वो घायल है। साथ ही साथ तीन अन्य अभियुक्त इसमें गिरफ्तार किए गए हैं, जिनके नाम शेबू, वासिद और शक्ति हैं। शक्ति, शेबू और शहंशाह ये तीनों प्रतापगढ़ के रहने वाले हैं और शक्ति जो है जनपद Prayagraj का रहने वाला है। इन्होंने पहले भी कई घटनाओं को अंजाम दिया था और इनसे पूछताछ में दो अन्य घटनाओं का भी अनावरण हुआ, जिसमें सोलह तारीख को थाना सोरांव क्षेत्र से एक अपाची बाइक की चोरी और चोरी के उपरांत उसी बाइक से इन्होंने एक पेट्रोल पंप पे भी चालीस हज़ार की लूट की घटना को अंजाम दिया था। चार अभियुक्त गिरफ्तार करके जेल भेजे जा रहे हैं। दो अभियुक्त अभी इसमें और शेष हैं। ये पूरा गैंग था। घटना करने के लिए मौके पे तो तीन लोग गए थे इसमें, परंतु एक अन्य गाड़ी में, एक स्विफ्ट गाड़ी थी, उसमें बाकी जो इनके सदस्य थे वो थे और इन्होंने कई राउंड इस घटना को अंजाम देने के पहले रेकी की थी। इस तरह इन तीन घटनाओं का अनावरण हुआ है। मुलजिमों को गिरफ्तार किया गया है। जल्दी शेष दो अपराधियों को गिरफ्तारी और उनसे बरामदगी और इस पूरे गैंग के विरुद्ध नियमानुसार गैंगस्टर एक्ट के तहत भी कार्रवाई की जाएगी और साथ ही साथ धारा चौदह एक गैंगस्टर एक्ट के तहत इनके द्वारा जो अपराध से अर्जित संपत्ति है उसको भी कुर्क किया जाएगा।
कर्नलगंज थाना क्षेत्र के मनमोहन पार्क स्थित कारोबारी से छह लाख रुपए की लूट व सोरांव में पेट्रोल पंप पर हुई लूट की घटना में ये बदमाश शामिल थे। इसमें एक बदमाश शहनशाह निवासी प्रतापगढ़ को गोली लगी है। उसे इलाज के लिए स्वरूपरानी में भर्ती कराया गया है। उसके साथ तीन अन्य बदमाश वाशिद, शक्ति और शीबू भी पुलिस के हत्थे चढ़े हैं।
एस एस पी ने बताया कि रात में बड़ा बघाड़ा के पास चेकिंग चल रही थी, तभी एक बदमाश ने जान से मारने की नीयत से पुलिस पर फायरिंग कर दी। पुलिस ने आत्मरक्षा के लिए गोली चलाई, जिससे शहंशाह को गोली लगी। इसके पास से पिस्टल और कारतूस बरामद हुए हैं। इन्हें गिरफ्तार कर विधिक कार्रवाई की जा रही है।